Ajay Devgn की Bholaa, आप लोग जानते हो कि Ajay Devgn इस उस टाइप के स्टार है जिनकी मूवी स्टार्ट तो स्लो ही लेती है, चाहे कोई भी मूवी हो। हाँ, सिंघम अगर गोलमाल, गोलमाल और सिंघम की अगर मैं बात छोड़ दूँ तो बाकी कितनी भी बड़ी मूवी हो उनकी मूवी स्लो स्टार्ट लेती है। सो उतना इशू नहीं है क्योंकि उनकी मूवी 30-40 दिन चलती है मिनिमम। एडवांस बुकिंग की बात कर लेते हैं अब। देखो दोस्तों, advance booking status for Bholaa till today evening उनका एक्चुअली ये कल का है। देखो मैं आपको बता देता हूँ, total gross value of ticket sold कल का ये, national chains plus non affiliated theatres and single screen 3.7 crore. Yes दोस्तों, 3.7 करोड़ का, लेकिन वो है ग्रॉस विथ ब्लॉक सीट्स। ये कल का है, ये आपको कोई नहीं देने वाला है ये वाला अपडेट। ये लोग विदाउट ब्लॉक सीट्स देंगे ताकि मूवी का और नाम ख़राब हो। ओके, अगर मैं ओवरऑल बात करूँ, लेकिन दिल्ली में शो काउंट की अगर बात करूँ तो दिल्ली में 1017, मुंबई में 902, अहमदाबाद 452, पूना 358, कोलकाता 300, सूरत दो सौ two fifty two, Bengaluru 238, Vadodara 229, Hyderabad 226, Lucknow 211। Okay, even ये भी बताना रह गया कि अब Bholaa वेस्ट इंडीज़ में भी रिलीज़ होने वाली है। यस दोस्तों, ये एक न्यूज़ है। मेरे अकॉर्डिंग मैंने आपको ये बता दिया था, आ, क्या बोलते हैं भाई, देखो हाँ, आ, मेरे अकॉर्डिंग सिंगापुर में तो रिलीज़ होगी, ये भी मैंने बता दिया था। मुंबई गेम में आने लगा है दोस्तों। मुंबई में अब टिकट रेट्स, टिकट रेट्स इसका, इसके बाद पे हम बाद में आएंगे, लेकिन टिकट बुकिंग वहाँ पे तगड़ा शुरू हो चुका है मुंबई में। ये लेटेस्ट बात कर रहा हूँ मैं। या अब और बाय the way ये आपको बता दूँ दोस्तों मैं आपको कि Bholaa जो है, अगर ओवरऑल अगर मैं बात करूँ, जस्ट मिनट मैं पूरा डिटेल ही दे देता हूँ, बाद में उसके बारे में बात करेंगे। ओवरऑल कुछ लोग हैं दोस्तों, के आर के फैन क्लब ने एक बात डाली, मैं आपको वो भी बता दूं कि निगेटिविटी की हद देखो। डिजास्ट्रस एडवांस बुकिंग है, Bholaa will be life time collection will be 25 से 30 करोड़। के आर के फैन क्लब ने डाला हुआ है ये। आई मीन एक जो कहते हैं ना कि थोड़ा सा हेटर्स की भी बात सुन लेनी चाहिए कि कितना वो जलते हैं अजय सर पे, पता नहीं कौन सा रीज़न है लेकिन जलने का, पर भाई वो भी बात करना ज़रूरी है। हमेशा ज़रूरी नहीं कि पॉजिटिव ही बातें दो, देखो लोग कितना नीचे गिर सकते हैं वो भी सामने आना मेरे अकॉर्डिंग ज़रूरी है। एनीवेज, यहाँ पर के आर के ने भी एक आवर पहले क्या ट्वीट किए है देख लो। Film Bholaa is distributed by 50% Reliance and 50% Kumar. Advance booking is very low, so day one business will be 10 crore and it's not 100 crore club film at any cost. उसने चैलेंज ही दिया कि 100 करोड़ भी नहीं जाएगी। It means Ajay Devgn is failed with his fifth attempt as a director, उनका ये कहना है।
पंद्रह मिनट पहले का एक जो अपडेट आया है Bholaa का एडवांस बुकिंग रिपोर्ट जो है 1.25 करोड़ आ चुका है दोस्तों। यस दोस्तों, ये ज़रूरी था देना। 1.25 crore gross without block seats. अब हम बात करते हैं कि भाई दो करोड़ होना चाहिए या नहीं। देखो पंद्रह मिनट पहले मतलब साढ़े पाँच का ये रिपोर्ट है, साढ़े पाँच शाम के, अब सिर्फ छः सात आवर बचे इस दिन को ख़त्म होने के लिए। 1.25 करोड़ हो रहा है, दो करोड़ भी जाएगा या नहीं कल तक, आई I mean mean, रात के ग्यारह बारह बजे तक, तो वो सवाल है। तो इसलिए तेरह से चौदह करोड़ डे वन हो सकता है। अगर ये दो करोड़ को टच कर दे तो थोड़ा ज़्यादा भी कलेक्शन हो सकता है, लेकिन एट प्रेजेंट तो ऐसा ही लग रहा है बारह तेरह या पंद्रह करोड़, एट मोस्ट पंद्रह करोड़ का आंकड़ा देखने को मिल रहा है। वो भी मैं ये सोच के जा रहा हूँ कि एडवांस वॉकिंग ऑडियंस अच्छी आए तो शेयर ज़रूर करना। एंड ये बात बात भूलो मत, ये सौ करोड़ में बनी है। पहले दिन अगर पंद्रह करोड़ भी आ रहा है तो इसके पास बाद में वापस फ्राइडे सैटरडे संडे है, जो अजय सर की मूवी हमेशा ऐसी ही जाती है, फ्राइडे सैटरडे संडे एकदम ऊपर कलेक्शन करती है। तो वो इशू नहीं करने का, कोई टेंशन ना लो। ये मूवी मिनिमम भाई 200 करोड़ अगर करनी है, लेकिन इसके लिए अजय के फैंस ने बहुत डिसअपॉइंट किया है मेरे भाई। मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूँ आपको, मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ पर्सनली, लेकिन जो बाकी के भी अजय फैंस है, सोशल मीडिया पे सपोर्ट है लेकिन उस तरीके से नहीं देखने को मिल रहा। लेकिन मैं ये भी सोच रहा हूँ कि टिकट रेट्स बहुत महंगे हैं और एडवांस बुकिंग करना बहुत मुश्किल है। मतलब मुझे पता है डायरेक्ट मूवी का टिकट लेना और एडवांस बुकिंग में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, तो इसीलिए मैं वॉकिंग ऑडियंस पे ट्रस्ट करके डे वन का पंद्रह करोड़ मेरा प्रिडिक्शन है। हंड्रेड करोड़ की ये मूवी है, ये बात भूलो मत। और मिनिमम आपको ब्लॉकबस्टर का टैग या फिर सुपर हिट का टैग चाहिए तो भारत में मिनिमम 200 करोड़ इसने जाना चाहिए। तो देखो 15 करोड़ भी ओपनिंग होता है तो ये मत भूलो कि दृश्यम भी 14-15 करोड़ का ओपनिंग दी थी, लेकिन दृश्यम 50 से 60 दिन थिएटर में थी, उसने 241 करोड़ भारत में किया था। क्या ये 200, क्या 241 को क्रॉस करेगी या नहीं, ये तो वक्त बताएगा। पर मैं तो ये भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि एटलीस्ट 200 करोड़ भी जाए, क्योंकि देखो 100 करोड़ की मूवी 200 करोड़ उसको सुपर हिट का टैग मिल जाएगा, और अगर ये 250 करोड़ जाती है तो इसको ब्लॉकबस्टर का टैग मिलेगा। ये शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, ये अपडेट आपको कोई नहीं देने वाला।